मित्रों, अभी जो श्री रामचरितमानस का प्रसंग आप लोगों को जो कथा सुना रहे हैं, वो शिव पार्वती विवाह से संबंधित है। जब बाराती का यथोचित सत्कार, भोजन तरह तरह का व्यंजन कराया गया भोजन में, तो स्त्रियां मंगल गीत गाने लगी, गाली पढ़ने लगी, गाली देने लगी, तो देवता लोग भी मजा ले लेकर धीरे धीरे खा रहे थे। भोजन करने के बाद वो लोग पान उन खाकर अपने अपने निवास पर गए, जनवासा पर गए, जहां उनका उनको रहने का व्यवस्था। उसके बाद हिमवान जी ऋषि को बुला के और लगन का शुभ मुहूर्त निकलवाया और देवता लोगों को संवाद भेज दिया कि आप लोग अब आइए, विवाह का शुभ मुहूर्त आ गया है। बहुरी मुनि नहीं बंत कहू, लगन सुनाई आई, समय बिलो की विवाह कर, पठे देव बुलाई। फिर मुनियों ने लौटकर हिमवान को लगन पत्रिका सुनाई और विवाह का समय देखकर देवताओं को बुला भेजा। अब बोली सकल सुर सादर लिन्हे, जय सिया राम जय जय हनुमान। सब ही जथोचित आसन दिन्हे, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बेदी वेद विधान सबारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अशुभग सुमंगल गावही नारी, जय सिया राम जय जय हनुमान। सब देवताओं को आदर सहित बुला लिया और सबको यथा योग्य आसन दिए गए। वेद की रीति से वेदी सजाई गई और स्त्रियां सुंदर मंगल गीत गाने लगी। सिंहासनु अति दिव्य सुहावा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजाहन बजाई न बरनी बिरंची बनावा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अब बैठे शिव विप्रन सिरुनाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। हृदय सुमिरी निज प्रभु रघुराई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। वेदिका पर एक अत्यंत सुंदर दिव्य सिंहासन था, जिसकी सुंदरता का वर्णन नहीं किया जा सकता। कैसे किया जा सकता है जहाँ साक्षात महादेव दुल्हा बन के आए हो, तो किसके कलम में इतनी ताकत है कि उस उनकी सुंदरता को लिख दें? क्योंकि वह जो सिंहासन था वह स्वयं ब्रह्मा जी का बनाया हुआ था। ब्राह्मणों को सिर नवाकर और हृदय में अपने स्वामी श्री राम जी का स्मरण करके भगवान भोलेनाथ उस सिंहासन पर बैठे। अब बहुरी मुनि सन उमा बोलाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। अकरी सिंगारू सखी ले आई, जय सिया राम जय जय हनुमान। त देखत रूप सकल सुर मोहे, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बरन छवि अस जग कभी को है, जय सिया राम जय जय हनुमान। फिर मुनीश्वरों ने पार्वती जी को बुलाया। सखिया उन्हें श्रृंगार करके उन्हें ले आई। पार्वती जी के रूप को देखते हुए, रूप को देखकर ही सब देवता लोग मोहित हो गए। संसार में ऐसा कौन कवि होगा जो इस सुंदरता का वर्णन कर सके? तो जगदम्बिका जानी भव भामा, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुरन मन ही मन किन्ह प्रणामा, जय सिया राम जय जय हनुमान। असुंदरता मरजाद भवानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अजाई न कोटि हूँ बदन बखानी, जय सिया राम जय जय हनुमान। पार्वती जी को।
जगदम्बा और शिव जी की पत्नी समझकर सारे देवताओं ने उन्हें मन ही मन प्रणाम किया। भवानी जी की सुंदरता की सीमा है, करोड़ों मुखों से उनकी शोभा नहीं कही जा सकती। कोटि बदन नहीं बने बरनत जग जननी शोभा महा। सकुच ही कहत श्रुति शेष सारद, मंदमति तुलसी कहा। छवि खानी मातु भवानी गबनी मध्य मंडप शिव जहाँ। अब लोकी सकही न सकुच पति पद, कमल मनु मधु करुतहा। जगत जननी पार्वती जी की महान शोभा का वर्णन करोड़ों मुख से भी करते नहीं बनता। वेद शेष जी और सरस्वती जी तक उनका वर्णन करने में सकुचा जाते हैं तो मंद बुद्धि तुलसी किस पंक्ति में है, किस गिनती में है? सुंदरता और शोभा की खान माता भवानी मंडप के बीच जहाँ भोलेनाथ थे वहाँ गई। वे संकोच के मारे पति शिव जी के चरण कमलों को देख नहीं सकती, परंतु उनका मनुरूपी भौरा तो वहाँ रसपान कर रहा था। मुनि अनुशासन गणपत ही पूजऊ शंभु भवानी, को मुनि संशय को सुनि संशय करे जनी, असुर अनादि जिए जानी। मुनियों की आज्ञा से शिव जी और पार्वती जी ने गणेश जी का पूजन किया। मन में देवताओं को अनादि समझकर कोई इस बात को सुनकर शंका न करे कि लोग तो कहते हैं कि गणेश जी जो हैं वो शिव पार्वती की संतान है, अभी विवाह से पूर्व ही वो कहाँ से आ गए? वो तो अनादि हैं, अनादि, उनका न कोई अंत है, वो जुगों जुगों से है। तो किसी भी शुभ कार्य में हम गणेश जी की पूजा करते हैं, तो माता पार्वती ने भी गणेश जी की और माता भवानी की पूजा की।
तो बोलिए, जय सिया राम। जय सिया राम, जय जय हनुमान। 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 संकट कटे मिटे सब पीरा। जय सिया राम, जय जय हनुमान। जो सुमिरे हनुमत बल बीरा। जय सिया राम, जय जय हनुमान। जय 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 हनुमान गुसाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान। करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान। करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान। करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान। दीन दयाल बिरदु संभारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। एक घड़ी या दो घड़ी या दो में पुनियाद, तुलसी संगत साधु की रहे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।